हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। और प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे उसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे प्यूरिफिकेशन। ठीक है, प्यूरिफिकेशन का ये मतलब होता है कि जब भी कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें मिलेगा नेचर से तो उसको हम लोग प्यूरिफाई किस मेथड से करेंगे ताकि उसमें क्या जो भी इम्प्योरिटीज है वो बाहर निकल सके। तो ये पहले स्टेप में हम लोग प्यूरिफिकेशंस की बात करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे, हम लोग इस पे चर्चा करेंगे क्वालिटेटिव एनालिसिस पे। तो देखिए, क्वालिटेटिव एनालिसिस में क्या होता है कि हम डिटेक्ट करते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया गया है, उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में कौन-कौन से एलिमेंट हैं, जैसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, सल्फर है, ऑक्सीजन है, हैलोजन है, फास्फोरस है। ये सभी का हम लोग डिटेक्शन करते हैं और इसके अलग-अलग मेथड होते हैं। और फाइनली हम लोग प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग डिस्कस करते हैं किसके बारे में, क्वांटिटेटिव एनालिसिस। और क्वांटिटेटिव एनालिसिस में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो भी गिवन compounds है उसमें आप कार्बन का परसेंटेज कैसे निकाल सकते हैं, नाइट्रोजन का परसेंटेज कैसे निकाल सकते हैं, यानी उसमें कौन सा एलिमेंट कितने अमाउंट में प्रेजेंट है, वो सारी बातें हम लोग इस क्वांटिटेटिव एनालिसिस में करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं प्यूरिफिकेशन। ठीक है, तो प्यूरिफिकेशन में हमने आपको बता दिया कि देखिए प्यूरिफिकेशन में क्या होता है, उसको अब हम डिटेल्स में करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्यूरिफिकेशन। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जो हमारा फर्स्ट पार्ट है पीओएससी का, और वो है हमारा प्यूरिफिकेशन। देखिए प्यूरिफिकेशन में हम क्या करते हैं, अगर मान लेते हैं कि हमारे पास कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, मान लीजिए कि ये हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन ये ऑर्गेनिक कंपाउंड हमको कहाँ से मिल रहा है, तो हम सपोज कर लेते हैं कि ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है हमको नेचर से मिल रहा है, यानी हम नेचर से क्या कर रहे हैं, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। क्या हम नेचर से एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं क्या, ऑर्गेनिक कंपाउंड। ठीक है, तो एक्सट्रैक्ट हम लोग करते हैं क्या, ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो जब आप नेचर से क्या करते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड को, या लेबोरेटरी में भी आप सिंथेसाइज करते हैं इसको, ऑर्गेनिक कंपाउंड को एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो ऐसे केस में इसके अंदर कुछ इम्प्योरिटीज होती है। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, कुछ इम्प्योरिटीज होते हैं। अब इसी इम्प्योरिटीज को हम लोग क्या करना है, रिमूव करना है। तो इस इम्प्योरिटीज को अगर हमें रिमूव करना है, इसको अगर आपको क्या करना है, रिमूव करना है, तो इसके लिए जो हम लोग प्रोसेस अप्लाई करते हैं उस प्रोसेस को हम लोग क्या करते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं प्यूरिफिकेशन। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग प्यूरिफिकेशन प्रोसेस के थ्रू क्या करेंगे कि जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उस ऑर्गेनिक कंपाउंड से हम लोग क्या करेंगे, जो भी आपके पास इम्प्योरिटी है उस इम्प्योरिटी को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। ठीक है, अब आखिर कौन-कौन सा ऐसा मेथड है जिसके थ्रू हम लोग ये करेंगे, तो चलिए वो सारे मेथड को पहले हम लोग समझ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो आइए, अ, हम समझ लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे मेथड हैं जिसके थ्रू हम लोग ये बताएंगे कि प्यूरिफिकेशन किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे फिल्ट्रेशन की। ठीक है, तो हम लोग बात करेंगे कि फिल्ट्रेशन क्या होता है और इस फिल्ट्रेशन के थ्रू हम लोग किस तरीके से प्यूरिफाई करते हैं। फिर हमारा जो सेकेंड पार्ट है वो रहेगा आपका सिंपल क्रिस्टलाइजेशन। ठीक है, तो ये आपका है सिंपल क्रिस्टलाइजेशन। फिर हम लोग थर्ड पार्ट में क्या देखेंगे, थर्ड पार्ट में हम लोग देखेंगे फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन। तो यहाँ पे हम लोग बात कर लेंगे फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन की, क्रिस्टलाइजेशन। ठीक है, तो ये सारे जो हैं ये क्या है, मेथड है जिसके थ्रू जो भी आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलेगा उसको हम लोग अलग-अलग तरीके से प्यूरिफाई करेंगे। लास्ट में नेक्स्ट है वो है सब्लिमेशन। ठीक है, तो ये है आपका सब्लिमेशन प्रोसेस है, यानी सब्लिमेशन एक मेथड है जिसके थ्रू हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को क्या करते हैं, हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को प्यूरिफाई करते हैं। फिर आपके पास है सिंपल डिस्टिलेशन। तो नेक्स्ट हम लोग क्या लिख लेंगे, सिंपल डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन। ठीक है, फिर नेक्स्ट जो हमारा है वो है आपका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो नेक्स्ट आप लिख लीजिए क्या होगा, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन।
फिर हम यहाँ पे क्या देखेंगे, फिर हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका distillation under reduce pressure, distillation under reduce, यानी जब आप प्रेशर को क्या कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, तो क्या होगा। फिर हम लोग देखेंगे स्टीम डिस्टिलेशन, ठीक है, स्टीम डिस्टिलेशन। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे एजियोट्रॉपिक डिस्टिलेशंस की, एजियोट्रॉपिक डिस्टिलेशन की, और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे और वो होगा क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो ये सारे जो मेथड हैं जिसके थ्रू हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड, जो भी हमको नेचर से ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलता है और उसमें जो भी इम्प्योरिटी होती है, ठीक है, जो भी वहाँ पे आपका क्या होता है, इम्प्योरिटी होगा, उस इम्प्योरिटीज़ को हम लोग क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। और इसी रिमूव करने के प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, प्यूरिफिकेशन बोलते हैं। और ये सब के सब आप प्यूरिफिकेशंस के क्या बोल सकते हैं, मेथड बोल सकते हैं। यानी अलग-अलग मेथड से अलग-अलग कंडीशंस में हम लोग क्या करते हैं, जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया रहता है उसको हम लोग क्या करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं। तो चलिए वन बाय वन हम इसको एक्सप्लेन करते हैं और इस पे किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो प्यूरिफिकेशंस का मेथड है, उसमें हम लोग फर्स्ट मेथड डिस्कस करने जा रहे हैं जिसको हम बोल रहे हैं फिल्ट्रेशन। तो आइए समझते हैं कि फिल्ट्रेशन क्या है। देखिए, इसके नाम से ये क्लियर है कि आप किसी चीज़ को जब फिल्टर करते हैं तो बेसिकली क्या होता है कि उसमें जो भी इनसॉल्युबल सब्सटेंस होते हैं उसको आप बाहर निकालते हैं। आइए इसको समझते हैं। जैसे सपोज कर लीजिए कि हमारे पास क्या है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में क्या है, कुछ इम्प्योरिटीज हैं।
और उस इम्प्योरिटीज की अगर बात करें तो वो जो इम्प्योरिटीज है, ठीक है, वो इनसॉल्युबल नेचर का है जो आप सॉल्वेंट लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि आपने यहाँ पे एक सॉल्वेंट ले लिया, ठीक है, और इस सॉल्वेंट में आपने क्या किया, ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका सॉल्वेंट, ठीक है। अब इस सॉल्वेंट में आपने ये जो आपका सॉलिड जो आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें इम्प्योरिटीज भी है, ये आपका क्या है, ये आपका सॉलिड है, ठीक है, ये आपका सॉलिड ऑर्गेनिक कंपाउंड है। और इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में, ठीक है, आपके पास क्या है, इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में इम्प्योरिटीज भी है, ठीक है। अब जो यहाँ पे इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में इम्प्योरिटी है, ध्यान से समझ लीजिएगा, जो भी इम्प्योरिटी इसके अंदर है उसका यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या होना चाहिए कि वो इम्प्योरिटी जो होना चाहिए इनसॉल्युबल होना चाहिए किसमें, सॉल्वेंट में। तो ये इनसॉल्युबल होता है किसमें, सॉल्वेंट में, ठीक है। तो अब ऐसे केस में जब हम क्या करते हैं कि इसको इसके अंदर मिलाते हैं तो ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होता है, इसके अंदर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जाके डिजॉल्व हो जाता है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होता है, यहाँ से इसके अंदर जाके डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। जबकि जो आपका इम्प्योरिटीज होता है, जो इसके अंदर इम्प्योरिटीज होता है वो इम्प्योरिटीज जो होता है वो इनसॉल्युबल होता है, यानी यहाँ पे जो इसके अंदर इम्प्योरिटी रहेगा वो इम्प्योरिटी इसमें डिजॉल्व नहीं होगा, वो आपको क्या रहेगा, इनसॉल्युबल रहेगा। और जब वो इनसॉल्युबल होगा, ठीक है, तो वैसे केस में अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको निकालने के लिए हम लोग एक फ़िल्टर पेपर का यूज करेंगे, ठीक है। और हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इस फिल्टर पेपर को इस तरीके के फ्लास्क में रखते हैं, ठीक है, कोन में ऐसे रखेंगे और इसमें इस फिल्टर पेपर को यहाँ पे हम क्या करते हैं, रख देते हैं। और तब हम इसको क्या करते हैं कि इसको हम लोग इसके अंदर डाल देते हैं, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में आपका ये होगा कि जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड डिजॉल्व है वो यहाँ पे आ जाएगा और ये अब आपका होगा pure organic compound, pure organic compound.
और अब आपका जो यहाँ पे जो बच जाएगा यहाँ पे वो आपको रहेगा इम्प्योरिटी, ठीक है। ये क्या रहेगा आपको, इम्प्योरिटी। तो देखिए अगर आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फिल्ट्रेशन किस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, तो फिल्ट्रेशन आपको क्या होना चाहिए कि जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में जो भी इम्प्योरिटी है वो इम्प्योरिटी आपके सॉल्वेंट में क्या होना चाहिए, इनसॉल्युबल होना चाहिए। ऐसे केस में हम जो कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे, हम जो मेथड अप्लाई करेंगे किसके लिए, फिल्ट्रेशन मतलब प्योरिफिकेशन के लिए, इस मेथड को हम लोग बोलते हैं this is called filtration. यहाँ पे जनरली हम लोग वाटर को एज ए सॉल्वेंट यूज करते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखिएगा, यानी जो भी इम्प्योरिटी है वो आपको वाटर में क्या होना चाहिए, इनसॉल्युबल होना चाहिए। अब देखिए इसका आप एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, और एग्जाम्पल से समझते हैं कि इसमें क्या होने वाला है। तो देखिए अगर हमारे पास क्या है, हमारे पास एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें क्या है, यूरिया है और इसमें आपको क्या है, नेप्थलीन है, ठीक है। अब ये दोनों, ठीक है, मिले हुए हैं और ये सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। तो इसको हम लोग इस मेथड से क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं, जिसमें जो यूरिया होता है ये आपको सॉल्युबल होता है, ठीक है, ये आपको वाटर के अंदर क्या हो जाता है, सॉल्युबल हो जाता है। जबकि नेप्थलीन जो होता है, नेप्थलीन आपका क्या होगा, इनसॉल्युबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको होगा इनसॉल्युबल, इनसॉल्युबल इन वाटर। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे यूरिया और नेप्थलीन के मिक्सचर्स को क्या करेंगे, फिल्टर पेपर से क्या कर लेंगे, सेपरेट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें ये वाटर के अंदर सॉल्युबल है और ये नेप्थलीन इनसॉल्युबल है, तो नेप्थलीन जो होगा एज ए इम्प्योरिटीज यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे आप एग्जाम्पल में अगर देख लें तो यहाँ से आप देख सकते हैं नेप्थलीन जो है वो क्या होगा, यहाँ से बाहर निकल जाएगा और इसमें आपको क्या मिल जाएगा, इसमें आपको मिल जाएगा यूरिया। अब देखिए जो भी यहाँ पे आपको ये सॉल्यूशन मिला, इस सॉल्यूशन को हम लोग इवेपोरेट होने देते हैं और जब ये इवेपोरेट हो जाएगा तो यहाँ से वाटर वेपर के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा और इस तरीके से आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, प्योर यूरिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने फिल्ट्रेशन मेथड से क्या किया कि जो भी कंपाउंड दिया गया, ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया गया, उसको हमने सेपरेट कर लिया।
दूसरा जो एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, वो दूसरा एग्जाम्पल आप यहाँ से ले सकते हैं कि अगर आपके पास क्या हो, बेंजोइक एसिड हो, ठीक है, और आपके पास क्या हो, एंथ्रासीन का मिक्सचर हो, बेंजोइक एसिड हो और एंथ्रासीन का मिक्सचर हो। अब इन दोनों को करने के लिए, अब यहाँ पे देखिए, इनको करने के लिए, इनको सेपरेट करने के लिए हमें हॉट वाटर लेना पड़ेगा। कैसा वाटर लेना पड़ेगा जी? Hot water as a solvent लेना पड़ेगा, ये याद रखिएगा। तो उसमें ये जो होता है, ये बेंजोइक एसिड सॉल्युबल हो जाता है, जबकि ये जो होता है इसमें क्या होता है, इनसॉल्युबल होता है, ठीक है। अब आप इसको फिल्टर पेपर से पास करा लीजिए। आप इसको किससे पास करा लीजिए, फिल्टर पेपर से। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, फिल्टर एफ लिख रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, आपको यहाँ पे एक सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। और जो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है, इस सॉल्यूशन को आप क्या कर लीजिए, ठंडा कर लीजिए, कूलिंग करिए, इसको कूल करिए। तो कूल करने से जो बेंजोइक एसिड होता है, जो आपका क्या होता है, जो आपका बेंजोइक एसिड होता है, ठीक है, वो क्रिस्टलाइज हो जाता है। वो क्या हो जाता है, वो आपका क्रिस्टलाइज हो जाता है और सेपरेट हो जाता है। क्रिस्टलाइज होके और क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है। तो इस तरीके से आपने यहाँ पे क्या देख लिया कि फिल्ट्रेशन का हम लोग किस तरीके से यूज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक ड्रॉबैक है फिल्ट्रेशन का। क्या ड्रॉबैक है, तो ये देख लीजिए। फिल्ट्रेशन का ड्रॉबैक है कि ये स्लो प्रोसेस होता है। ये कैसा प्रोसेस होता है, ये आपका स्लो प्रोसेस होता है, ठीक है। और टाइम कंज्यूमिंग, स्लो है तो ऑब्वियस है कि ये क्या होगा, टाइम कंज्यूमिंग होता है, ठीक है। तो ये इसका ड्रॉबैक है जी कि जो आपका फिल्ट्रेशन होता है ये कैसा होता है, स्लो प्रोसेस होता है और ये टाइम कंज्यूमिंग होता है। चलिए नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो हम नेक्स्ट डिस्कस करने जा रहे हैं क्रिस्टलाइजेशन। किसकी बात करने जा रहे हैं हम लोग, क्रिस्टलाइजेशन। तो देखिए क्रिस्टलाइजेशन में क्या कॉन्सेप्ट आपको लगाना है, तो देखिए यहाँ पे आप क्या देखिएगा कि जो भी आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, और जो भी आपको इनके साथ इम्प्योरिटीज मिक्स हैं, ठीक है, इनमें जो भी इम्प्योरिटी क्या है जी, मिक्स है, इनके में क्या होना चाहिए, सॉल्युबिलिटी डिफरेंस होना चाहिए। क्या होना चाहिए इनमें, आपको क्या होना चाहिए कि सॉल्युबिलिटी डिफरेंस होना चाहिए। इनमें आपको होना चाहिए सॉल्युबिलिटी डिफरेंस, ठीक है। यानी इसमें एक जो होगा वो ज़्यादा सॉल्युबल होगा और दूसरा जो होगा वो कम सॉल्युबल होगा, ठीक है। यानी हमें यहाँ पे इस तरीके का सॉल्वेंट चूज करना है जिसमें क्या हो कि जो केमिकल है वो बहुत ज़्यादा सॉल्युबल नहीं हो, स्परिंगली सॉल्युबल हो, ठीक है, लो टेम्परेचर पे, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर अगर आप बढ़ाते हैं तो वैसे वैसे उनकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करेगा। यानी अब ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को, ये हमारा पूरा का पूरा क्या है जी, हमारा कंपाउंड है, और इस कंपाउंड में हमारे पास क्या है, तो हमारे पास इम्प्योरिटी भी है और ऑर्गेनिक कंपाउंड भी है। ये जो कंपाउंड है ये स्परिंगली सॉल्युबल होगा। क्या होगा जी, स्परिंगली सॉल्युबल। स्परिंगली सॉल्युबल का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा सॉल्युबल नहीं होना। ये स्परिंगली सॉल्युबल होगा कब, Sparingly soluble at low temperature. जब आप इसका टेम्परेचर क्या रखें हैं, लो रखें, वैसे केस में ये स्प्रिंगली सॉल्युबल होगा, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे आप इनका टेम्परेचर बढ़ाते हो, ठीक है, जैसे जैसे आप इनका टेम्परेचर बढ़ाइएगा, ठीक है, वैसे केस में इनकी जो सॉल्युबिलिटी होगी वो क्या होगी, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा, है ना। यानी sparingly soluble at low temperature, but अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं, ठीक है, if you will increase temperature, तो ये हो जाएँगे सॉल्युबल। क्या हो जाएँगे, सॉल्युबल एट हाई टेम्परेचर, ठीक है। ये बात याद रखिए, एट हायर टेम्परेचर लिख देते, एट हायर टेम्परेचर, ठीक है। अब देखिए जब हमने इस सॉल्यूशन को क्या किया, हाई टेम्परे हायर टेम्परेचर पर ले गए, तो इसमें इस कंपाउंड की जो सॉल्युबिलिटी है वो इंक्रीज हुआ, और ऐसे होने से आपका जो सॉल्यूशन है वो आपको क्या हो गया, इसको हमने हीट करके और इसको कहाँ पहुँचा दिया, इसको हमने पहुँचा दिया सेचुरेटेड कंडीशन में, ठीक है, सेचुरेटेड स्टेट में हमने इसको क्या किया, पहुँचा दिया। सेचुरेटेड स्टेट का मतलब है कि अब उस टेम्परेचर पे अब उसमें और ज़्यादा इस ऑर्गेनिक कंपाउंड को नहीं डिजॉल्व कर सकते हैं।
अब देखिए, जो भी ये आपको सॉल्यूशन मिला, इस सॉल्यूशन को हम क्या करते हैं, कूल करते हैं। अब ऐसा होने से क्या होगा कि जिसकी सॉल्युबिलिटी कम है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा डिजॉल्व हुआ है, वो क्या हो जाएगा, वो क्रिस्टल बन के नीचे बैठ जाएगा, वो क्रिस्टल के फॉर्म में आ जाएगा। और जैसे ही वो क्रिस्टल के फॉर्म में आ जाएगा और एक उसमें से क्या होगा, उसमें डिजॉल्व रहेगा, तो इसको हम लोग फिल्टरेशन के थ्रू क्या कर लेते हैं, फिल्ट्रेशन के थ्रू हम लोग इसको क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं और इस तरीके से हमारा क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस हो जाता है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा कि जो क्रिस्टलाइजेशन है वो किस पे बेस्ड है, तो आंसर क्या होगा आपका, ये बेस्ड है solubility difference of organic compound and impurity. ठीक है, अब इसके एग्जाम्पल क्या-क्या हो सकते हैं वो देख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो हमने अभी जस्ट इसके ऊपर एक एग्जाम्पल लिया था, ठीक है, बेंजोइक एसिड वाला, ठीक है, तो वो यहाँ पे आप एग्जाम्पल क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ crystal of benzoic acid, crystal of benzoic acid. ठीक है, और हमने ऊपर देखा कि जब हम बेंजोइक एसिड को डिजॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, तो बेंजोइक एसिड को अगर डिजॉल्व करना था आपको तो उसके लिए हम लोगों को क्या लेना पड़ा था, हॉट वाटर लेना पड़ा था। और हॉट वाटर को जब आपने क्या किया था, कूल किया था, ठंडा किया था, तो इसका क्रिस्टल बन गया था। और इस तरीके से जो बेंजोइक एसिड है वो स्लाइटली सॉल्युबल होता है कोल्ड वाटर में। ठीक है, तो जब हॉट वाटर को आपने क्या किया, कूल किया, ठीक है, तो ये हो गया आपका कोल्ड वाटर। और कोल्ड वाटर में आपका क्या हो जाएगा कि जो बेंजोइक एसिड है उसकी सॉल्युबिलिटी जो होती है कम होती है, इसलिए वो क्रिस्टलाइज हो जाएगा। तो जो आपका बेंजोइक एसिड है वो बेंजोइक एसिड जो होता है कोल्ड वाटर में क्या होता है, लेस सॉल्युबल होता है। और ऐसा होने से, ठीक है, इस बेंजोइक एसिड का क्या बन जाएगा, क्रिस्टल बन जाएगा। और इस तरीके से आप क्या कर लीजिएगा, फिल्टर करके बाहर निकाल लीजिए। अब चलिए हम देखने जा रहे हैं, हमारा नेक्स्ट मेथड है प्यूरिफिकेशन का, और वो मेथड है फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन। ठीक है, तो देखिए फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन किसके लिए यूज होता है।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो इसका जो यूज होता है, इसका यूज होता है सेपरेट करने के लिए, to separate and purify, and purify two और मोर, टू और more compounds, two और more compounds in the same solvent. अगर एक ही सॉल्वेंट के अंदर दो या दो से ज़्यादा क्या डिजॉल्व हो, कंपाउंड डिजॉल्व हो, और ठीक है उनमें क्या डिफरेंस हो क्रिस्टलाइजेशन के लिए, ये तो आपको याद रखना पड़ेगा कि वो डिफर करना चाहिए, they should be differed या they should be differing in their solubility. तो वहाँ उनकी सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस होना चाहिए। ठीक है, तो अगर उनकी सॉल्युबिलिटीज़ में डिफरेंस होगा, ठीक है, तो वो वहाँ पे क्या करेंगे, फिर इस मेथड के थ्रू प्यूरिफाई किए जाएँगे। यानी आप यहाँ पे देखिए आपके पास ये कंपाउंड है O C one plus O C two, दो मिक्सचर्स मिला दिया, दोनों को हमने सॉल्वेंट में मिलाया है। हम ये एज्यूम कर ले रहे हैं कि जो कार्बन वन कंपाउंड है उसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा है टू से। अब हमने इसको हॉट वाटर में मिला दिया तो जो ज़्यादा सॉल्युबल है वो ज़्यादा सॉल्युबल हो जाएगा। जैसे ही आप इसको ठंडा करोगे तो जो ज़्यादा सॉल्युबल है वो क्रिस्टल बन जाएगा और फिर हम इसको फिल्टर करके इसको हम लोग बाहर निकाल लेंगे और इस तरीके से हम इसको सेपरेट कर लेंगे और प्यूरिफाई कर लेंगे। चलिए अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा नेक्स्ट मेथड जो है, अ, प्यूरिफिकेशन का, और ये है सब्लिमेशन। ठीक है, तो देखिए सब्लिमेशन में आपको क्या होना है कि यहाँ पे जो आप कॉन्सेप्ट अप्लाई करिएगा, यहाँ पे एक सॉलिब, एक सबलाइम होना चाहिए और एक क्या होना चाहिए, नॉन सबलाइम होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे अगर आपके पास कंपाउंड है, ठीक है, तो मान लीजिए कि आपके पास क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है और इसमें क्या है, इम्प्योरिटी है। ठीक है, तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको ये रखना है कि इसमें से एक जो होना चाहिए वो होना चाहिए वोलेटाइल, ठीक है, और एक जो होना चाहिए वो होना चाहिए नॉन वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल।
ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसको सेपरेट कर सकते हो। अब देखो सब्लिमेशन का बेसिकली मतलब क्या होता है। अगर आपके पास कोई सॉलिड है और इसको अगर आप छोड़ते हो तो ये डायरेक्ट किसमें बदल जाता है, अगर ये गैस में बदल जाता है बिना लिक्विड में गए, तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं कि ये प्रोसेस क्या है, तो this process is called sublimation. ये कैसा प्रोसेस है, तो this is sublimation process है। ठीक है, तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी एक होगा वो वोलेटाइल नेचर का होगा, यानी वो सीधे सॉलिड से किसमें चला जाएगा, गैस में चला जाएगा, और दूसरा में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, वो नॉन वोलेटाइल का होगा। तो इस तरीके से उसमें से हम उसको क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। जनरली जो हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है वो वोलेटाइल नेचर का होगा, और जो उसमें इम्प्योरिटी होता है, ये हमारा जो इम्प्योरिटी होगा, ये इम्प्योरिटी जो होगा वो कैसा होगा, वो हमारा होगा नॉन वोलेटाइल नेचर का। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे इस मेथड से आप क्या क्या कर सकते हो। तो इस मेथड से हम लोग यूज करते हैं कैम्फर का प्यूरिफिकेशन, यानी आप लिख सकते हो purification of camphor, purification of camphor. ठीक है, अगर आपके पास कपूर है तो कपूर को आप छोड़ के देखिए, कपूर जो होता है वो कैसा होता है, नॉन वोलेट, ये वोलेटाइल नेचर का होता है, वो सबलाइम हो जाता है। और क्या क्या हो सकता है, नेप्थलीन, नेप्थलीन की गोलियाँ आती हैं, वो भी कैसे होते हैं, वो भी आपका होता है वोलेटाइल नेचर का, यानी वो भी रूम टेम्परेचर पे गैस में बदल जाते हैं। एंथ्रासीन, ठीक है, ये सब के प्यूरिफिकेशन में हम लोग किसका यूज करते हैं, तो सबके प्यूरिफिकेशन में हम लोग सब्लिमेशन का यूज करते हैं। आयोडीन है आपका, आयोडीन आपका है, ठीक है। तो ये आपका कुछ एग्जाम्पल हैं जो सब्लिमेशन के थ्रू हम वो इसको क्या करते हैं, प्योर करते हैं। बेंजोइक एसिड भी आपका है, तो ये बेंजोइक एसिड, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जिसमें हम लोग सब्लिमेशन का यूज करते हैं। तो चलिए अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं, और वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं सिंपल डिस्टिलेशन। तो देखिए सिंपल डिस्टिलेशन, ठीक है, सिंपल डिस्टिलेशन में आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है उसमें आपको जो भी लिक्विड लेना है, ठीक है, यहाँ पे आपको लिक्विड का मिक्सचर लेना है, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा डिस्टिलेशन में हम किसका करते हैं, लिक्विड मिक्सचर्स का हम लोग डिस्टिलेशन करते हैं। अब यहाँ पे जो भी लिक्विड का मिक्सचर है इनके बॉइलिंग पॉइंट में लार्ज डिफरेंस होगा, ठीक है। इनके बॉइलिंग जो पॉइंट होगा इनमें क्या होगा, लार्ज डिफरेंस होगा, ठीक है। लार्ज डिफरेंस का क्या मतलब हुआ कि एक जो होगा नॉन वोलेटाइल नेचर का रहेगा और एक क्या होगा, वोलेटाइल नेचर का। जैसे मान लीजिए इसमें ए लिक्विड है और बी लिक्विड है, ठीक है, तो एक का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कम होगा, ठीक है, वेरी लेस, ठीक है, और एक का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा होगा, वेरी हाई, ठीक है, वेरी हाई। तो ऐसे केस में क्या करते हैं कि जब आप जानते हैं कि जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है, उसका वेपर ज़्यादा बनता है, आपने पढ़ा होगा ये कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है कि वेपर प्रेशर जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसका, बॉइलिंग पॉइंट का, ठीक है। यानी अब देखिए आपके पास क्या है, एक कंटेनर है और इस कंटेनर में आपको क्या है, आपने ए और बी दोनों को रख दिया है, ठीक है, ए लिक्विड भी है और इसमें बी लिक्विड भी है, ठीक है। अब जैसे ही आपने इसको हीट देना शुरू किया तो ए का बॉइलिंग पॉइंट कम है तो जितना भी ए होगा वो जल्दी से किसमें बन जाएगा, गैस में बदल जाएगा। और जैसे ही ये गैस में बदलेगा हम इसको क्या करेंगे, हम इसको ठंडा कर देंगे, ठीक है। हम इसको क्या करेंगे, हम इसको कूल करेंगे और यहाँ पे हम जब इसको कूल करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, हमको इसका प्योर लिक्विड मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग डिस्टिलेशन प्रोसेस को करते हैं। अब देखिए इस मेथड से आप किसका किसका और डिस्टिलेशन कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं बेंजीन का, ठीक है, इथेनॉल का, जितने भी सिंपल लिक्विड हैं उसका कर सकते हो, एसीटोन का, ये सब वोलेटाइल नेचर का होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जिसको हम लोग सिंपल डिस्टिलेशंस के थ्रू क्या कर देते हैं, सेपरेट करते हैं या प्यूरिफाई करते हैं। चलिए नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं, इसको हम लोग बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ठीक है। तो देखिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के लिए आपको क्या सोचना है, ठीक है। यहाँ पे जो आप लोगे फ्रैक्शनल, यहाँ भी आप क्या लोगे कि जो बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस होगा, ठीक है, बॉइलिंग जो पॉइंट किसका, दो लिक्विड लेना, दो लिक्विड मिक्सचर लेना है। Boiling point of two liquid mixture जो होना चाहिए, लिक्विड मिक्सचर जो होना चाहिए, इनमें जो डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है, इनके जो बॉइलिंग पॉइंट का जो होना चाहिए वो आपको क्या होना चाहिए, अगर इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना होगा, टेन केल्विन का है, ठीक है। तो इस तरीके के लिक्विड मिक्सचर का सेपरेशन हम लोग सिंपल डिस्टिलेशन से नहीं कर सकते हैं। तो याद रखिए यहाँ पे हम लोग सिंपल जो डिस्टिलेशन है, सिंपल डिस्टिलेशन का यूज नहीं करेंगे, ये बात याद रखिएगा। कब नहीं करना है, तो यहाँ पे हम लोग इसका सिंपल डिस्टिलेशन की बात नहीं करेंगे। कब, जब दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हो, टेन केल्विन का हो। तो ऐसे केस में हमको क्या करना पड़ता है, तो ऐसे केस में हमको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करना पड़ता है। तो देखिए जो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होता है इसको आप बोल सकते हो this is the series of distillation, ठीक है, this is the series of simple distillation, simple distillation. इसका क्या मतलब हुआ कि देखिए इसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि जो भी आपके पास ये दो लिक्विड आपने इसमें लिया है ए और बी, अब इसमें से क्या होगा, एक का जो बॉइलिंग पॉइंट कम होगा उसका वेपर ज़्यादा बनेगा, ठीक है। तो आपको बार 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 इसको क्या करना पड़ेगा, इसको गर्म करना पड़ेगा और इसको ठंडा करना पड़ेगा, ठीक है। हम दोनों यहीं पे लिख रहे हैं। तो अब इसमें क्या था, इसमें ए और बी ज़्यादा था, अब इसमें क्या हो गया, ए ज़्यादा हो गया, बी कम हो गया, क्योंकि ए ज़्यादा वोलेटाइल है, ठीक है। फिर हमने इसको हीट किया और फिर हमने इसको ठंडा किया, तो क्या होगा कि जो ज़्यादा वोलेटाइल है वो ज़्यादा जाएगा, तो अब यहाँ ए ज़्यादा से बढ़ गया, बी कम हो गया। फिर हमने इसको क्या किया, हीट किया और इसको ठंडा किया, तो फाइनली हमको क्या मिल जाता है, फाइनली हमको सिर्फ ए मिल जाता है और बी यहाँ से क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है। तो इस तरीके के जो प्रोसेस होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। अब चलिए हम बात करने जा रहे हैं स्टील डिस्टिलेशन के। तो देखिए ये क्या है, ये एक्चुअली सिंपल मेथड है, this is simple method. किसके लिए, तो सेपरेशन के लिए, फॉर सेपरेशन ऑफ या सेपरेटिंग लिखिए, for separating, for separating organic molecule, organic molecule from non volatile non volatile organic और इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटी, ठीक है, या इसको कंटामिनेशन भी बोलते हैं। ये अगर कोई भी उसमें नॉन वोलेटाइल इम्प्योरिटी है तो हम इसको क्या करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं, ठीक है, ठीक है, तो एंड प्यूरिफाई देम। तो इस मेथड से हम लोग क्या करते हैं कि वैसे ऑर्गेनिक कंपाउंड लेते हैं, एक तो वोलेटाइल होता है लेकिन दूसरा नॉन वोलेटाइल होता है, और वहाँ पे हम उसको सेपरेट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि यहाँ पे हम लोग वैसे केमिकल लेते हैं, यानी वैसे ऑर्गेनिक compounds की बात करेंगे, ठीक है, जो कि वोलेटाइल होता है किसमें, जो कि वोलेटाइल होगा स्टीम में, ठीक है, मतलब जब आप वाटर को स्टीम में बदलोगे तब वो वहाँ पे वोलेटाइल नेचर का होगा, और इनसॉल्युबल होगा वाटर में, एंड इनसॉल्युबल किसमें होगा जी, वाटर में होगा। और जिसका वेपर प्रेशर जो है वो वेपर प्रेशर अराउंड होगा 10 टू 15 mm of H G at 373 kelvin, ठीक है। और इसके अंदर में आपको क्या रहेगा, नॉन वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल क्या रहेगा, इम्प्योरिटी होगा, ठीक है। तो जो भी आप केमिकल को आप सेपरेट करना चाहते हैं वो वोलेटाइल होना चाहिए स्टीम में, इनसॉल्युबल होना चाहिए वाटर में, और उसका वेपर प्रेशर 10 टू 15 एम एम होना चाहिए 373 केल्विन पे, और इसमें मिला होना चाहिए क्या जी, नॉन वोलेटाइल क्या, इम्प्योरिटी। तो ऐसे सब्सटेंस को हम लोग क्या करते हैं, स्टीम डिस्टिलेशन मेथड से क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। तो देखिए इसमें आप बोल सकते हैं कि जो आपका स्टीम डिस्टिलेशन होता है, स्टीम डिस्टिलेशन अगर होता है, ये स्टीम डिस्टिलेशन आपको किसको अलाउ करता है, अलाउज हाई बॉइलिंग compounds को, ठीक है, जिनकी बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है उनको हम लोग क्या करते हैं, उसको हम लोग इस मेथड के थ्रू क्या करते हैं।